हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि लास्ट क्लास हम लुब्रिकेंट देख रहे थे और लास्ट क्लास में हमने लुब्रिकेंट के बारे में पढ़ा और फ्यूल्स पढ़ लिए। अब जो हमारा आज का जो सेशन है वो है Electrochemistry, जिसको हम बोलते हैं वैद्युत रसायन। इस ये चैप्टर आपके एग्जाम के लिए, आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है। हुँ? तो आज हम इस चैप्टर में Electrochemistry देखेंगे। Electrochemistry में आपको जो है बेसिकली पढ़ना क्या है, तो इसमें आप ये जानते हो कि the branch of chemistry which deals with the study of interconvergence of chemical energy convert into electrical energy और electrical energy convert into chemical energy. मतलब ये कहा जा रहा है कि इसमें हम माने रासायनिक अभिक्रियाओं को कन्वर्ट करके वैद्युत में कन्वर्ट करेंगे, वैद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करेंगे और वैद्युत ऊर्जा को फिर जो है हम रासायनिक ऊर्जा में किस तरीके से परिवर्तित करेंगे, वो सारी चीज़ें हम इस चैप्टर में देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि हमारा ये यूनिट है Electrochemistry. हाँ, Electrochemistry में आ, सबसे पहले हमको देखना क्या है और समझना क्या है। तो देखिए आपको यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो आपका ये माने Electrochemistry एंड इट्स यूनिट्स, माने क्या जो है आप इसमें पढ़ोगे। तो रसायन विज्ञान की वह शाखा जिसका उपयोग स्वतः परिवर्तित रासायनिक अभिक्रियाओं में उत्पन्न ऊर्जा से विद्युत उत्पादन करने और वैद्युत ऊर्जा से स्वतः अपरिवर्तित होने वाली रासायनिक अभिक्रियाओं को क्रियान्वित करने के लिए जो है किया जाता है, उसी को हम बोलते हैं वैद्युत रसायन के नाम से जानते हैं। तो आप यहाँ पे बता रहे हो the branch of chemistry that is used to produce electricity from जो है energy generations is spontaneous chemical reactions and to carry out the chemical reactions that are क्या बोल सकते हैं ऑटोमेटिकली अनचेंज्ड बाय जो है electrical energy is called electrochemistry. मतलब ये हम बोल सकते हैं या बता सकते हैं कि वैद्युत रसायन के अंतर्गत स्वतः परिवर्तित रासायनिक अभिक्रियाओं में ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है। इसमें हम बोल सकते हैं कि ये रिडॉक्स अभिक्रियाओं में होने वाली वैद्युत ऊर्जाओं तथा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित में संबंधित को स्थापित करता है। मतलब ये जो है जो केमिस्ट्री है वो पूरी तरीके से रेडॉक्स पे, रेडॉक्स रिएक्शंस पे जो है बेस्ड है। रेडॉक्स रिएक्शन क्या होता है कि जहां पे ऑक्सीडेशन रिडक्शन सिमिल्टेनियसली अगर होता है उस प्रोसेस को आप रेडॉक्स रिएक्शन के नाम से जानते हो। अब जो है यहाँ पे आपने ऑक्सीकरण पढ़ा था, ऑक्सीकरण क्या होता है और रिडक्शन क्या होता है। हम्म, ऑक्सीकरण और अपचयन। हाँ, ऑक्सीकरण को हिंदी इंग्लिश में बोलते हैं ऑक्सी ऑक्सीडेशन और जो है अपचयन को बोलते हैं रिडक्शन। तो अभी जो है ये जो चैप्टर है माने जो Electrochemistry में आपको जो टर्म पढ़ना है तो आप इसको ये याद रखोगे कि माने वैद्युत रसायन रसायन विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत हमने यही बोला कि माने रासायनिक अभिक्रियाओं को जो है हम क्या करते हैं वैद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करते हैं और कुछ जो है केमिकल एनर्जी को फिर हम जो है विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करते हैं। तो ये जो है इस टाइप का ब्रांच ही वैद्युत रसायन के अंतर्गत आता है। और ये जो वैद्युत रसायन के अंतर्गत जो है परिवर्तित आपकी ये बोली जा रही है रासायनिक अभिक्रियाओं में ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है। माने इसमें हमने बोला कि इस चैप्टर में हम एक तरीके से एनर्जी का यूज करेंगे, एनर्जी का यूज करेंगे, समझ रहे हैं? तो आपको ये बोला जा रहा है कि इससे रिडॉक्स अभिक्रियाओं में होने वाली वैद्युत ऊर्जा तथा रासायनिक ऊर्जा परिवर्तित में संबंधित स्थापित किया जाता है। अब जो है इसके कुछ एप्लीकेशंस भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो देखिए बोला जा रहा है कि जो भी आपकी battery and fuel cells convert chemical energy into electrical energy. Battery जो आपके होते हैं, आप देखते हैं कि उसमें बहुत सारे ब्लैक ब्लैक से और एक जो है इलेक्ट्रोड लगा होता है, तो वो क्या करते हैं केमिकल को मिला के, जैसे आप जो है आप जो आप अपने घरों में इन्वर्टर बैटरी है उसमें भी जो है क्या है कुछ एसिड होते हैं जो रिएक्ट करके, माने वो केमिकल से जो चीजें रिएक्शन हो रही हैं उस रिएक्शन के बेसिस पे आप इलेक्ट्रिसिटी का निर्माण करते हो। तो यही कहा जा रहा है बैटरी एंड फ्यूल्स, समझ रहे हैं, fuel cells are converted chemical energy into electrical energy and are widely used in जो है हम क्या बोल सकते हैं वेरियस डिवाइसेस एंड क्या अपैरेटस। तो बैटरियों तथा ईंधन सेल रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं और विभिन्न उपकरणों तथा युक्तियों में व्यापक रूप से काम में लाए जाते हैं। अब ये बोला जा रहा है कि बहुत सी धातुएं जैसे आपके हो गए बेसिकली मैग्नीशियम, जिंक के, सोडियम के, एल्युमिनियम और जो है रासायनिक जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड, क्लोरीन तथा फ्लोरीन आदि वैद्युत रासायनिक विधियों द्वारा अधिक मात्रा में बनाए जाते हैं। Many metal such as sodium, magnesium, aluminium, chemical such as sodium hydroxide, chlorine and what fluorines are made in large जो है हम बोल सकते हैं क्वांटिटीज बाय इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड, माने ये इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड में इसके यूज किए जाते हैं। और फिर बोला जा रहा है electrochemical reactions are energy efficient and less polluting, माने इससे जो आप एनर्जी बनाते हो वो उससे जो है जो पॉल्यूशन का खतरा होता है वो कम होता है। बात समझ रहे हो? तो यही कह रहे हैं कि देयरफॉर जो है इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शंस प्रोटेक्ट द इन्वायरमेंट, अतः जो है जो इलेक्ट्रो केमिकल से जो है जो रिएक्शंस होते हैं वो इन्वायरमेंट को जो है क्या करते हैं माने सेफ बचाते हैं। तो यही कहा जा रहा है वैद्युत रसायन की अभिक्रियाएं ऊर्जा कुशल माने इफिशियंट तथा अल्प प्रदूषक होते हैं, अतः वैद्युत रासायनिक अभिक्रियाएं जो है क्या बोला जा रहा है पर्यावरण को सुरक्षित रखती हैं। तो इस तरीके से आप इसको बता रहे हो। फिर यहाँ पे आपसे ये बोला जा रहा है कि रिडॉक्स या फिर आप जो है अपचयन या उपचयन अभिक्रियाएं यानी रिडॉक्स या फिर रिडक्शन ऑक्सीडेशन रिएक्शन। अब जो है यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि जस्ट अभी आपने बोला कि अकॉर्डिंग टू हम बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रॉनिक माने precessions reductions is the chemical process in which a substance takes an electron, जो है बोला जा रहा है the substance that receives electron is reduced and is called जो है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। फॉर जो है एग्जांपल्स कॉपर या फिर क्यूप्रिक आयन अटैक्स जो है हम बोल सकते हैं इलेक्ट्रॉन्स एड जो है क्या बोल सकते हैं ये कैटालाइज टू फॉर्म जो है मेटालिक कॉपर। तो ये कहा जा रहा है कि इलेक्ट्रॉनी धारणाओं के अनुसार जो है अपचयन माने रिडक्शन वह रासायनिक प्रक्रम है जिसमें कोई पदार्थ इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लेता है, ठीक ना। अभी देखिए जो है जो आपका रिडक्शन यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो इलेक्ट्रॉन को क्या करे, एक्सेप्ट करे, ग्रहण कर ले, बात समझ रहे हैं। तो उसको जो है आप क्या बोल रहे हो, रिडक्शन बोल रहे हो। लेकिन जब आप छोटे क्लास में क्लास टेंथ लेवल तक थे तो ऑक्सीडेशन को आप इस तरीके से बोलते थे कि adding of oxygen and removal of hydrogen is known as क्या, ऑक्सीडेशन। और रिडक्शन को कैसे बोलते थे कि adding of hydrogen and removal of oxygen is known as क्या, रिडक्शन। अब यहां पे जब आप जो है हायर क्लास में जाए तो आपको अब यह बताया जाएगा कि जहां पे गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा वहां पे क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा, और जहां पे लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा, सॉरी जहां पे लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा वहां पे क्या होगा, ऑक्सीडेशन, और जहां पे जो है आपके क्या होंगे, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे, वो क्या होंगे, रिडक्शन के नाम से जाने जाएंगे, ठीक ना। तो अब हम ये कह रहे हैं ग्रहण कर रहे हैं माने गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन को जैसे देखिए आप इस बात को याद रखिए, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने वाले को हम क्या बोलेंगे, माने अपचयन रिडक्शन के नाम से जानेंगे, और जब लॉस होगा तो उसको हम क्या बोलेंगे, ऑक्सीडेशन के नाम से जानेंगे। तो वे पदार्थ जिनमें इलेक्ट्रॉन, वे पदार्थ माने वे सबस्टेंस जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहे हैं उसको हम जो है माने वो अपचयित होता है और जो है उसको हम ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के नाम से जानते हैं। एक्चुअल में जहां पे रिडक्शन हो रहा है वो किसकी तरह काम करेगा, वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेगा। यहाँ बच्चे बड़ा गलती करते हैं, बात समझिएगा। उदाहरण जैसे हम बोल रहे हैं कॉपर, जो कॉपर है आपका, अभी जब आप देखोगे कि अभी आपको सेल जब एक पढ़ाए जाएंगे तो उसमें आपको दिखेगा कि जिंक से इलेक्ट्रॉन जो है निकलेंगे और वो इलेक्ट्रॉन एक्युमुलेट होकर कॉपर की तरफ आएगा, तो कॉपर इलेक्ट्रॉन को जो है क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा, और जो है जिंक इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा। तो जो लॉस कर रहा है उसको आप जो है ऑक्सीडेशन का नाम दोगे, और जो गेन करेगा उसको आप क्या, रिडक्शन के नाम से बोलोगे। और जहां पे जिस सबस्टेंस का रिडक्शन हो रहा है उसको हम जो है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहेंगे, ठीक ना। तो अभी वो आपको यहाँ पे आगे हम बताएंगे। तो यही आपसे बोला द सबस्टेंस इलेक्ट्रॉन जो है reduce is called oxidising agent. For examples जो है copper ion takes electrons and हम बोल सकते हैं कि कैटाबलाइज टू फॉर्म जो है मेटालिक कॉपर। तो अब यहाँ पे ये कॉपर है, जैसे ये इसने दो इलेक्ट्रॉन जो है क्या कर लिया, गेन बना लिया, यहाँ पे सी हो रहा है, और यहाँ पे आयरन है, इसने भी इलेक्ट्रॉन गेन किया हुआ है, हाँ ग्रहण किया हुआ है, तो ये Fe2 बना लिया हुआ है। इस तरीके से ये जो है आपको ये जो जो भी एग्जाम्पल है आदि अभिक्रियाएं जिसमें इलेक्ट्रॉन ग्रहण किए जाते हैं वो कहा जा रहा है कि अपचयन अर्ध अभिक्रियाएं माने रिडक्शन हाफ रिएक्शन के नाम से कहलाते हैं। इसी को हम जो है इसी जहां पे गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा उसी को हम जो है क्या बोल सकते हैं कि रिडक्शन हाफ रिएक्शन के नाम से जानते हैं। जैसे ये मान लीजिए Fe3 है, एक इलेक्ट्रॉन इसने ग्रहण किया तो Fe2 plus बना लिया, और ये Cl था, Cl2 था तो इसने दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया तो Cl पे दो माइनस, जितना इसने ग्रहण करते हैं उतना उस पर चार्ज आते हैं, आप समझ समझ रहे हैं। और यहाँ पे हाइड्रोजन था दो इलेक्ट्रॉन तो H2 बना। रिएक्शंस इन विच जो है electrons are taken are called जो है क्या, रिडक्शन हाफ क्या हाफ रिएक्शन। तो ये रिडक्शन हाफ रिएक्शन के क्या हो गए, क्या हो गए, एग्जाम्पल हो गए। बात समझ रहे हैं। फिर यहाँ पे आप देखोगे कि जो आपका माने इलेक्ट्रॉनी ग्रहण के अनुसार ऑक्सीकरण जो है, देखिए बोला जा रहा है, फिर इलेक्ट्रॉनी धारण के अनुसार, अब जो है फिर ऑक्सीडेशन क्या होता है, तो ऑक्सीडेशन वह प्रक्रम है जिसमें किसी पदार्थ से इलेक्ट्रॉन क्या हो जाता है, घट जाता है या फिर निकल जाता है, लॉस अभी हमने बोला था निकल जाता है, उसको हम क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन बोलते हैं। वे पदार्थ इलेक्ट्रॉन खो देते हैं तो वह ऑक्सीकृत हुआ माने ऑक्सीडाइज हुआ, और उसको हम क्या बोलेंगे, रिड्यूसिंग एजेंट बोलेंगे। तो बात अब यहाँ पे ध्यान से समझेंगे आप कि मैं ये बोल रहा हूं कि जहां पे आपका ऑक्सीडेशन हो रहा है इस सबस्टेंस का, जहां से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, उसको आप जो है रिड्यूसिंग एजेंट के नाम से बोलोगे। कह रहे हैं हम जैसे उदाहरण, जब एक जिंक छड़ को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबाया जाता है तो इलेक्ट्रॉन खोकर स्वयं जो है जिंक आयन में ऑक्सीकृत हो जाता है। According to the electronic precipitation, वही जो है जस्ट अभी आपको इंग्लिश में बता रहे हैं, oxidation is a chemical process in which electrons are जो है क्या रिड्यूस या फिर रिमूव फ्रॉम अ सबस्टेंस। तो the substance that loss an electron is oxidise and is called जो है हम क्या बोलेंगे उसको reducing agent. For example when a zinc rod is immersed in a solution of a copper sulphate, तो it losses its electron and gets oxidise into जो है जिंक आयन इटसेल्फ। तो इस तरीके से ये चीजें आपको दिखाई गई। तो ये जैसे जिंक है, इसने अपना क्या किया हुआ है, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे क्या किया हुआ है, लॉस किया हुआ है, तो उस पर जितना लॉस होता है उतना उस पर चार्ज आते हैं, आपको ये पता है। बात समझ रहे हैं। तो जितना इलेक्ट्रॉन लॉस हुआ उतने उस पर चार्ज आए, तो यहाँ पे आप क्या बोलोगे कि यहाँ इसका क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। बात समझ रहे हैं। तो इसी को हम जो है ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन के भी नाम से जानते हैं। उसी ऑक्सीडेशन को ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन हम बोलते हैं, आप इस बात को याद रखेंगे। फिर आपसे कहा जा रहा है कि जैसे Fe2+ है, अगर ये दो इलेक्ट्रॉन मान लीजिए अपना इलेक्ट्रॉन एक निकाल दिया तो Fe3+ बन गया। सोडियम है तो सोडियम जैसे आपसे ये बोला जा रहा है कि सोडियम का एटॉमिक नंबर 11 है, इसको लिखते हो आप तो 2 8 1, एक इलेक्ट्रॉन अगर सोडियम ने निकाल दिया तो ये क्या बन गया, Na प्लस बन गया। बात समझ रहे हैं। तो यहाँ पे जब ये कहीं भी लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा तो वो ऑक्सीडेशन प्रोसेस या ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन के नाम से जाना जाएगा। अब आपसे ये बोला जा रहा है कि ये यहाँ पे इस पदार्थ इलेक्ट्रॉन को खो देता है, ऑक्सीकरण अर्ध अभिक्रियाएं कहते हैं। जैसे ये आपको यहाँ पे दे रहा है the substance loss electron is called oxidation half reactions पे ये कुछ एग्जांपल आपको दिए हुए हैं। अब फिर यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है कि दो परस्पर संबंधित अर्ध अभिक्रियाओं को जोड़ने पर प्राप्त संपूर्ण अभिक्रियाओं को ही हम क्या कहते हैं, रेडॉक्स रिएक्शन के नाम से जानते हैं। जहां पे ऑक्सीडेशन और रिडक्शन एक साथ घटना हो रही होगी उसी को आप क्या बोलोगे, रेडॉक्स रिएक्शंस बोलोगे। जैसे देखिए यहाँ पे जिंक का क्या हो रहा है, तो जिंक यहाँ पे लॉस हो रहा है, तो यहाँ पे यहाँ पे क्या हो रहा है भैया, इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है। क्या हो रहा है ये ऑक्सीडेशन। और ये कॉपर जो है दो इलेक्ट्रॉन ले रहा है, तो इसको हम क्या बोलेंगे कि इसका यहाँ पे रिडक्शन हो रहा है। क्या हो रहा है? रिडक्शन। तो ये जो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों एक साथ अकर हो रहे हैं, इस वजह से इसको आप क्या नाम दोगे, इसको आप बोलोगे कि रेडॉक्स रिएक्शन। क्या बोलेंगे आप इसको? रेडॉक्स रिएक्शन के नाम से जानेंगे। तो आइए हम इसको देखते हैं कि ये जो है माने किस तरीके से आप इसको माने समझ रहे हो या कोरिलेट कर रहे हो। तो देखिए रेडॉक्स रिएक्शंस को आप याद रखोगे कि हमने वो बोला the complete reactions obtained by क्या, combining two closely related half reactions is called redox reactions. ये एग्जांपल है, आप याद रखोगे। एक रेडॉक्स अभिक्रियाएं हैं, माने इस अभिक्रिया में वैद्युत ऊर्जा उत्पन्न नहीं होती है, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन ऑक्सीकरण में निकलते हैं वो अपचयन में प्रयुक्त जो है क्या हो जाते हैं। रेडॉक्स अभिक्रियाओं में ऊर्जा ऊष्मा के रूप में निकलती है। अब ये हम कह रहे हैं कि इलेक्ट्रिक एनर्जी इज नॉट जो है जनर आ, क्या जनरेटेड इन दिस रिएक्शन, माने यही हम बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रिक एनर्जी, जो इलेक्ट्रिक एनर्जी है वो यहाँ पे नहीं जनरेट हो रही, electric energy not generated in this reaction, जो अभी आपको यहाँ पे हम रेडॉक्स दिखा रहे हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि because the electron that are released in जो है क्या बोल सकते हैं कि ऑक्सीडेशंस आर यूज्ड, और फिर यहाँ पे क्या बोल रहे हो आप, oxidations is used and next oxidations are used in decomposition. तो in redox reactions energy is released in the form of केवल क्या, हीट। अब यहाँ पे जो है जो आपका Electrochemistry जब आप पढ़ रहे हो तो इसी Electrochemistry में हम बोलेंगे कि जो सेल होते हैं इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, अब जो है यहाँ पे हम इलेक्ट्रोकेमिकल सेल क्या होता है उसके बारे में बताएंगे। तो वैद्युत रासायनिक सेल, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल को आप कैसे डिफाइन करोगे? तो the cell that converts chemical energy into electrical energy is called electrochemical cell. देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आपको हम बता रहे हैं कि the cell that convert chemical energy into किसमें, केमिकल एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, उसी को आप क्या बोलोगे, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल के नाम से जानोगे। इन सेलों को जो रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदलता है उसी को हम वैद्युत रासायनिक सेल के नाम से जानते हैं। माने किसमें, केमिकल एनर्जी को किसमें, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होता है, वैद्युत ऊर्जा में बदलता है, उसी को हम वैद्युत रासायनिक सेल के नाम से जानते हैं। अब कहा जा रहा है ऊर्जा उत्पन्न करने वाली ये सेलें गैल्वेनिक सेल, माने अगर हम कहें कि अभी जो आप यहाँ पे पढ़ रहे थे इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, ये इस इलेक्ट्रोकेमिकल सेल के कुछ एग्जाम्पल बता दीजिए, तो इसके एग्जाम्पल जो है आपके ये हो जाएंगे गैल्वेनिक सेल, वोल्टेइक सेल या फिर डैनियल सेल, ये तीनों एक ही के नाम से जाने जाते हैं। तो ऊर्जा उत्पन्न होने वाले ये सेल गैल्वेनिक सेल या फिर वोल्टेइक सेल भी कहलाती हैं। अब जो है उदाहरण में घड़ियों में जो प्रयुक्त होते हैं, जो आपके वॉच होते हैं, वॉच में जो है प्रयुक्त, वॉच में प्रयुक्त बटन सेल तथा कारों की बैटरियों में प्रयुक्त टार्च सेल, विद्युत रासायनिक सेल के ये सब क्या है, उदाहरण हैं। तो ये हम जस्ट बोले कि these energy generating cells are also called galvanic cell या फिर voltaic cell. For example button cells used in watches and flash light cells is used in car batteries are electrochemical cell. फिर आपसे ये बोला जा रहा है कि वैद्युत रासायनिक सेल जो होते हैं वो आपके दो टाइप के होते हैं, वो कौन कौन सा है, तो वो आपका वैद्युत अपघटनीय सेल है और दूसरा हम इसको बोलेंगे कि गैल्वेनिक सेल है। तो there are two types of electrochemical cell, एक है इलेक्ट्रोलिटिक सेल और दूसरा आपका है गैल्वेनिक सेल। अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे इलेक्ट्रोलिटिक सेल क्या होता है। इलेक्ट्रोलिटिक सेल को आप इस तरीके से समझाओगे कि वह सेल जिसमें बाह्य स्रोत से क्या ऊर्जा देने पर कोई रासायनिक अभिक्रिया नहीं होती है, वो क्या कहलाती है, वैद्युत अपघटनीय सेल कहलाती है। मतलब हमने ये बोला the cell which do not have any chemical reaction, उसमें कोई भी केमिकल रिएक्शन नहीं होता, वहां पे उसको क्या करना होता है, बाहरी सोर्स से जो है क्या होनी देनी होती है। तो कह रहे हैं कि chemical reactions when electrical energy is given from जो है एक्सटर्नल सोर्सेज is called, उसी को हम इलेक्ट्रोलिटिक सेल के नाम से जानेंगे। तो और यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि वैद्युत अपघटनीय सेल जो आपका इलेक्ट्रोलिटिक सेल है वो इसका एग्जाम्पल यहाँ पे आपको दिखा रहा है। तो ये जो है एक कंटेनर है, इस कंटेनर में जो है हमने कोई आयनिक कंपाउंड लिया हुआ है। आयनिक कंपाउंड को जो है हम इसको क्या किए हुए हैं, वाटर में डिजॉल्व किए हुए हैं। तो आपको पता है कि किसी भी आयनिक कंपाउंड को जब पानी में घोलते हो तो सबसे पहले वो अपने आयनों में टूट जाता है, और जब आयनों में टूट जाता है तो आयनों में टूट जाएगा तो वहां पे आप आसानी से इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करा सकते हैं। तो अब जो है सपोज that मान लीजिए ये जो है किसी का, मान लो ये कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन है, ये मान लो जो है जिंक सल्फेट का सोल्यूशन है, इसके अंदर ये हमने एक कंटेनर लिया हुआ है, इसमें ये इसका सोल्यूशन बनाया हुआ है जिसको हम इलेक्ट्रोलाइट बोलते हैं। जिस भी पार्ट को मिलाते हैं, जैसे मान लीजिए जो भी आयनिक कंपाउंड जब वाटर में डिजॉल्व हो जाता है तो जो मटेरियल तैयार होता है उसको हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोलाइट के नाम से जानते हैं। और यहाँ पे जो ये मेटल का जो रॉड लगा हुआ है इसको हम इलेक्ट्रोड के नाम से जानते हैं। तो अब जो है इसको हम बाहरी सोर्स से जुड़े हुए हैं। बैटरी में जो है आपको पता है कि दो टर्मिनल होते हैं, पॉजिटिव टर्मिनल दूसरा नेगेटिव टर्मिनल। पॉजिटिव टर्मिनल को एक इलेक्ट्रोड से और नेगेटिव टर्मिनल को दूसरे इलेक्ट्रोड से जोड़ देते हैं। तो अब जो है आपसे बोला जा रहा है कि जो पॉजिटिव टर्मिनल होता है और जो ये पॉजिटिव टर्मिनल जब जो है एक इलेक्ट्रोड से जोड़ा जा रहा है, मान लीजिए इस पॉजिटिव टर्मिनल को एक इलेक्ट्रोड से जोड़ा माने तो उसको हम एनोड के नाम से जानेंगे, और एक जो आपका नेगेटिव टर्मिनल था उसको आपने अगर दूसरे वाले इलेक्ट्रोड पे जोड़ा माने नेगेटिव वाला पार्ट था तो उसको हम कैथोड बोले बोलेंगे। तो अब जो है ये उसका उदाहरण है। अब जो है ये आपको फिर यहाँ पे समझाया जा रहा है कि किस तरीके से आप इसको समझोगे। वैद्युत अपघटनीय सेल के विषय में मुख्य बिंदु कुछ निम्न प्रकार से हैं। क्या है तो वो हम देखते हैं। The main points about electrolytic cells are as follow. वो क्या है तो वो जो है आपका किस तरीके से है, तो अब जो है हमने यही बोला कि वैद्युत अपघटनी सेल के विशेष में कुछ मुख्य बिंदु कुछ निम्न प्रकार से हैं। द मेन पॉइंट अबाउट जो है electrolytic cells are as follow. हमने ये बोला कि इसमें वैद्युत ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित हेतु क्या वैद्युत अपघटन की बात होती है। माने हमने बोला कि in this the convergence of electrical energy into chemical energy is like जो है क्या इलेक्ट्रोलिसिस होता है। इसमें रिडॉक्स अभिक्रियाएं स्वतः नहीं होती हैं, अपितु विद्युत ऊर्जा प्रदान करने पर ही प्राप्त होती है। माने in this redox reactions does not occur automatically but only when electric energy is जो है क्या माने प्रोवाइडेड। फिर हम ये बोल रहे हैं कि इसमें दोनों इलेक्ट्रोड एक ही बीकर में, माने इस टाइप के एग्जाम्पल में, माने जो आपका इलेक्ट्रोलिटिक एक सेल जो पढ़ रहे हो उसमें जो, जो आप ये एग्जाम्पल पढ़ रहे हो इसमें हम क्या करते हैं, एक ही बीकर में दोनों इलेक्ट्रोड को लेते हैं। तो यही कहा जा रहा है कि in this both electrode are placed in the same beaker, माने एक ही बर्तन में, एक ही कंटेनर में, in a solutions और लिक्विड इलेक्ट्रोलाइट। अब हम फिर बोल रहे हैं कि इसमें केवल एक विद्युत अपघटनी ही प्रयुक्त होता है, only one electrolyte is used, माने एक ही इलेक्ट्रोलाइट यूज करोगे। जैसे हमने कहा कि कॉपर सल्फेट को ही इस कंटेनर के अंदर क्या करना है, इसमें जो है घोलना है। तो अब जो है ये, अब इसमें हमने दो मेटल का रॉड भी डाला हुआ था और इसको क्या किया हुआ था, किसी बाहरी सोर्स के बैटरी से कनेक्ट कर दिया हुआ था। तो जिसको पॉजिटिव से जोड़ा था उसको हमने क्या बोला था, अभी देखिए यहाँ पे फिगर में उसको एनोड, और जिसको हमने नेगेटिव से जोड़ा हुआ था उसको कैथोड के नाम से जान रहे हैं। अब ये कहा जा रहा है only one electrode is used. अब ये बोल रहे हैं the electrode in it are of the same different substances, जो है ये बोला जा रहा है। फिर इट डज नॉट जो है required a salt bridge to the setup, माने इसमें सॉल्ट ब्रिज की हमारी जरूरत नहीं होती है। फिर आपसे ये बोला जा रहा है कि in this the anode connected to the positive, जो एनोड होता है वो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ता है। देखिए बोला जा रहा है कि in this the anode connected to the positive end and the battery and the cathode attach to the negative end of the battery. इसमें बैटरी की धन सिरे से जुड़े एनोड धनात्मक होते हैं और ऋणात्मक सिरे से जुड़े कैथोड ऋणात्मक ध्रुव होते हैं। फिर कहा जा रहा है इसमें इलेक्ट्रोड बैट, इस देखिए इसमें इलेक्ट्रॉन बैटरी प्रदान करती है, जो इसमें इलेक्ट्रॉन होते हैं वो बैटरी देती है और वे कैथोड में प्रवेश करता है और एनोड में से जो है क्या करता है, बाहर निकल जाता है। अतः इसमें जो है आपसे बोला जा रहा है कैथोड पर क्या होता है, जो आपका कैथोड है उस पर अपचयन होता है, अपचयन माने क्या बोला जा रहा है, रिडक्शन होता है, और एनोड पर क्या होता है, ऑक्सीडाइजिंग होता है, ऑक्सीडेशन होता है। इसमें आप याद रखोगे इस पे जो है क्या होता है, एनोड पे, तो एनोड पे आपका और कैथोड पे, तो देखिए अभी जस्ट हम बता रहे हैं कि यहाँ आपको दिख रहा है कि एनोड पर क्या हो रहा है आपका ऑक्सीकरण, तो एनोड पे ऑक्सीकरण, ये जो है एनोड पे ऑक्सीडेशन क्या हो रहा है, ये याद रखेंगे, एनोड पर ऑक्सीडेशन, और ये जो आपका कैथोड है इस पे क्या रिडक्शन, इस सेल में, ठीक ना, इस पे आपका क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, ठीक ना। तो यहाँ पे ये चीजें आपको समझा रहा है कि आपने ये बोला क्या, कि आपने अभी यही बोला ना कि इसमें इलेक्ट्रॉन बैटरी प्रदान करते हैं, वे कैथोड में प्रवेश करते हैं, तो और एनोड में, एनोड से जो है क्या होते बाहर निकलते, अतः इसमें कैथोड पर क्या अपचयन, कैथोड पर क्या अपचयन, देखिए कैथोड पर, कैथोड पर अपचयन माने रिडक्शन, और एनोड पे ऑक्सीडेशन, इसको बार बार दिखाने का यही मतलब है। और उदाहरण जिंक क्लोराइड विलयन में, अगर मान लो जिंक क्लोराइड का विलयन है ZnCl, ठीक ना, तो जिंक क्लोराइड के विलयन में हमने क्या बोला, हम्म जिंक क्लोराइड के विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित कराने पर रेडॉक्स अभिक्रियाएं निम्न प्रकार से होंगी। तो अब देखिए ये जो है किस तरीके से है। तो अब यहाँ पे कह रहे हैं कि एनोड, जैसे देखिए ये जिंक है तो जिंक पे दो इलेक्ट्रॉन जो है इसने क्या किया हुआ है, दो इलेक्ट्रॉन अपना गेन कर लिया। तो गेन करेगा तो क्या होगा भाई, जब गेन करेगा तो क्या होगा, रिडक्शन, और जब लॉस करेगा, क्लोरीन लॉस किया तो क्या हुआ, ऑक्सीडेशन हुआ। अब जो है इस तरीके से ये चीजें आपने समझाया हुआ है, ठीक ना। अब यहाँ पे फिर जो दूसरा टाइप था वो है आपको, माने उसमें जो है बेसिकली आप इतना चीजें जानोगे जो अभी आपको हमने आगे बताया इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में। अब यहाँ पे क्या है, तो अब जो है दूसरा जो एग्जाम्पल है वो गैल्वेनिक सेल या फिर वोल्टेइक सेल, या इसी को हम डैनियल सेल के नाम से जानते हैं। तो गैल्वेनिक सेल या फिर वोल्टेइक सेल, इसमें हम क्या करते हैं, ऊर्जा उत्पन्न करने वाली वे सेल जो रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता। अभी आपने देखा था कि वो क्या था, माने इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहा था। अब यहाँ पे क्या कर रहे हो आप, केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे हो, रासायनिक ऊर्जा को किसमें, विद्युत ऊर्जा में। और वहां पे जो अभी पहले आपने देखा था उसमें क्या था, वो आपने देखा था वैद्युत ऊर्जा को किसमें, इसको इसमें जो है जो इलेक्ट्रोलिटिक सेल था इसमें हमने क्या देखा था, इसमें वैद्युत ऊर्जा को आपने किसमें किया था, केमिकल एनर्जी में। और जो दूसरा अभी आप जो है वोल्टाइक या गैल्वेनिक सेल पढ़ने जा रहे हो, इसमें जो है आप क्या करोगे, इसमें जो है रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करोगे। अब यहाँ पे फिर कह रहे हैं कि हमने आपसे यही बोला कि ऊर्जा उत्पन्न करने वाले वे सेल जो रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देते हैं, गैल्वेनिक सेल या फिर वोल्टाइक सेल के नाम से जाने जाते हैं। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि the energy generating cells that converts chemical energy into electrical energy are called galvanic cell या फिर वोल्टाइक सेल या फिर डैनियल सेल। अब जो है इसके कुछ फीचर्स देखेंगे तो कह रहे हैं कि इस सेल के मुख्य बिंदु निम्न प्रकार से दिए हुए हैं। The main points of these cells are as follow, कि इसमें दो बीकर होते हैं, इसमें दो बीकरों को लेना होता है और दोनों बीकरों में अलग अलग जो है क्या, जिस आ, जिस सॉल्यूशन का आ, इलेक्ट्रोलाइट हम बनाते हैं उसी का हम मेटल यूज करते हैं। जैसे यहाँ पे जिंक सल्फेट का सोल्यूशन है, माने जिंक सल्फेट का इलेक्ट्रोलाइट है तो इसमें जिंक रॉड यूज किए हैं, इसमें कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन है तो इसमें हम कॉपर का इलेक्ट्रोड लगाए हैं। तो कह रहे हैं कि इसमें दो बीकर में भिन्न भिन्न क्या बोल सकते हैं, विद्युत अपघट्यों के विलयन लिए जाते हैं। एक जैसे जिंक सल्फेट का विलयन लिया हुआ है और दूसरा कॉपर सल्फेट का लिया हुआ है। तो यही लिखा हुआ है, in this different electrolyte are dissolve in two beakers. अब दोनों बीकरों में विभिन्न पदार्थों के दो इलेक्ट्रोड अलग अलग रखे जाते हैं। कई बार जो है अलग अलग भी रखते हैं, कई बार जो है सेम ही टाइप के इलेक्ट्रोड को लेते हैं। जैसे जिंक सल्फेट का था तो जिंक रॉड लिया, कॉपर सल्फेट का था तो कॉपर का रॉड लिया। कई बार जो है हम इसमें अलग भी रॉड ले लेते हैं, माने जो ये सोल्यूशन होता है उससे अलग भी। तो यही आपसे कहा जा रहा है कि दोनों बीकरों में विभिन्न पदार्थों के दो इलेक्ट्रोड अलग अलग रखते हैं। Both beakers hold two electrodes at different substances separately. मतलब यही कहा कि इन इन्हें सेट करने के लिए दोनों बीकरों के मध्य एक जो है क्या लगा देते हैं, इनमें जो है जो कंटिन्यूअस फ्लोइंग है इलेक्ट्रॉनों का वो बना रहे, इस वजह से इसमें हम क्या लगा देते हैं, एक सॉल्ट ब्रिज भी लगा देते हैं। तो ये कहा जा रहा है कि to set them a salt bridge to protect vessel is placed between the two beakers, माने उसको हम जो है क्या करते हैं, अभी हमने बोला कि इन्हें सेट करने में दो बीकरों के मध्य जो है सॉल्ट ब्रिज या फिर सरंध्री पात्र में रखते हैं। फिर कह रहे हैं कि इसमें वैद्युत ऊर्जा उत्पन्न करने वाली रेडॉक्स अभिक्रियाएं स्वतः होती हैं, माने इसमें जो है क्या होती है, रेडॉक्स रिएक्शन इस केमिकल एनर्जी से होती है, जिससे हम इलेक्ट्रिसिटी में इसको कन्वर्ट करते हैं। In these the redox reactions that generates electrical energy occurs जो है क्या ऑटोमेटिकली। अब यहाँ पे फिर आप बोल रहे हो कि जो है uh, माने among these the anode where oxidation occur is the negative pole, while जो है cathode where the reductions occur in जो है पॉजिटिव पोल। मतलब ये कहा जा रहा है कि ये जो है आपका क्या है, एनोड की तरह काम कर रहा है और ये जो है आपका क्या कैथोड की तरह काम कर रहा है। तो जो नेगेटिव वाला पार्ट है वो एनोड और जो पॉजिटिव का पार्ट है वो क्या आपका कि ये एनोड जो नेगेटिव टर्मिनल से है और ये जो है क्या है पॉजिटिव टर्मिनल से है। बात समझ रहे हैं? तो ये जो है आपसे यही बात बोला जा रहा है कि इसमें एनोड जहां वहां ऑक्सीकरण होगा, ये जो है आपका क्या हो रहा है, ये एनोड है, तो एनोड पे क्या होता है ऑक्सीकरण होगा और कैथोड पे क्या होगा अपचयन होगा। तो यही कहा जा रहा है कि ये ऋणात्मक ध्रुव होते हैं, जो एनोड होगा, एनोड ये ये जो है ऋणात्मक ध्रुव होता है, देखिए ऋणात्मक, और ये जो है जो कैथोड है वो धनात्मक है। वहां पे जो है क्या हो रहा है, देखिए जहां कैथोड माने जबकि कैथोड जहां अपचयन होता है वो धनात्मक ध्रुव होता है। अब फिर हम बोल रहे हैं कि इसमें इलेक्ट्रॉन बाह्य सर्किट में एनोड से कैथोड की ओर गति करता है। इसमें जो है हमारा जो इलेक्ट्रॉन का मूविंग है वो क्या होता है, माने एनोड से किसकी तरफ, कैथोड की तरफ जाता है। इस फिगर को देखिए, देखिए ये जो है एनोड से इलेक्ट्रॉन का एक्युमुलेशन हो रहा है और ये जो है एनोड से किसकी तरफ जो है कैथोड की तरफ जा रहा है। तो अब जो है यही हमने जस्ट बोला कि अब जो है इन सेलों में होने वाले रेडॉक्स अभिक्रियाएं कुछ निम्न प्रकार से हैं। जैसे देखिए आपने देखा था कि ये आपने कंटेनर बनाया था जिसमें आपने लिया था जिंक सल्फेट ZnSO4, तो ये जो है जैसे ही इसको आप वाटर में डालोगे तो Zn plus और SO4 2 minus में टूट जाएगा, खूब ढेर सारे पार्ट में ऐसे टूटे रहेंगे। फिर इसी तरीके से कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन लिया हुआ है CuSO4 का, तो ये भी जो है Cu plus और जो है SO4 minus में टूटा रहेगा। अब इसमें दो आपने क्या लगा दिया था, मेटल का रॉड लगाया था, तो ये मेटल जो है आपका जिंक का है, ये मेटल आपका जो है क्या है कॉपर का है। अब जो है इसको आप क्या कर रहे हो, किसी तार से जो है जब तक इसको किसी तार से जोड़ोगे नहीं तब तक जो है इसमें माने इलेक्ट्रॉनों का मूविंग नहीं होगा। अब इसको हमने इस तार से जोड़ दिया और ये जो है यहाँ पे क्या लगा दिया, सॉल्ट ब्रिज लगा दिया। तो अब जो है यहाँ से क्या होते हैं, जिंक से इलेक्ट्रॉन जो है निकलते हैं, हाँ, तो यहाँ पे ये जिंक वाला पार्ट ये रिड्यूस होगा और ये जो है क्या होगा, इस पे ये ऐसे ऐसे बढ़ता हुआ मिलेगा। तो अब जो है यहाँ से इलेक्ट्रॉन ये निकलने लगते हैं, एक्युमुलेट होने, तो एक्युमुलेट होते होते जो है किसकी तरफ, एनोड से किसकी तरफ, ये एनोड से, ये एनोड है आपका और ये जो है आपका कैथोड है, तो एनोड से कैथोड की तरफ जा रहा है, तो यहाँ पे मूविंग ऑफ इलेक्ट्रॉन है और जहाँ पे मूविंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बनती है और जो है यही आपका प्रोसेस माने यहाँ पे कंटेन कर रखेगा। तो ये चीजें जो है आपको हमने बताई। अब यहाँ पे ये हमने आपको बताया कि जो आपका माने इसमें इलेक्ट्रॉन बाह्य सर्किट से एनोड से किसकी तरफ, अभी देखा थे आपको, एनोड से कैथोड की ओर गति करता है। In these electrons move from जो है एनोड टू द कैथोड इन जो है क्या एक्सटर्नल सर्किट, वो जो है वो किसकी तरह एक्सटर्नल सर्किट की तरह काम करते हैं। तो अब जो है यहाँ पे फिर इसके जो पॉइंट है उसको हम यहाँ पे देखेंगे कि संपूर्ण रेडॉक्स अभिक्रियाएं, जैसे ये क्या है जिंक है, तो जिंक से दो इलेक्ट्रॉन जो है क्या हुए लॉस हुए, तो जहां पे लॉस होता है वही क्या कहलाता है ऑक्सीडेशन, या इसी को हम बोलेंगे ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन। और फिर जो है आप देख रहे थे कॉपर इलेक्ट्रॉनों को, ये जो यहाँ से जो निकल रहे थे जिंक की तरफ से वो कॉपर उसको एक्सेप्ट कर रहा था, तो वहां पे क्या हो जाएगा आपका रिडक्शन। तो यहाँ पे ये जो है आपको दिख रहा है कि ये रिडक्शन हाफ रिएक्शन हो गया। अब संपूर्ण रेडॉक्स रिएक्शंस में जैसे ये इसका क्या हो रहा है ऑक्सीडेशन हो रहा है और यहाँ पे क्या हो रहा है इसका रिडक्शन हो रहा है। तो इस तरीके से ओवरऑल रिएक्शन जो है आपके यहाँ पे बने। अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रोड पर आवेश के कारण एनोड तथा कैथोड के मध्य जो है विभवांतर उत्पन्न हो जाता है और यह विद्युत ऊर्जा माने वैद्युत संयंत्र चलाने हेतु उपयोग में लाई जाती है। इलेक्ट्रॉनों का बहाव तभी संभव होता है जब बाह्य सर्किट को किसी जो है क्या विद्युत संयंत्र या भार या फिर बोझ से बंद कर दिया जाता है। वैद्युत संयंत्र या भार को हटाने पर सर्किट खुल जाता है और फलतः इलेक्ट्रॉन का बहाव रुक जाता है और रेडॉक्स क्रियाएं क्या हो जाती हैं, बंद हो जाती हैं। तो ड्यू टू द, हम बोल रहे हैं due to change in the electrodes the potential difference arises between the anode and what cathode. तो this electrical energy is used to run the power plant. The flow of electron is possible इसमें only when the external circuit is closed by uh, an electric uh, plant और जो है लोड। तो the circuits opens when क्या, when the electric uh, plant और जो है load is removed. As a result the redox reaction stop by stopping the flow of what, flow of electrons. तो गैल्वेनिक सेल में इलेक्ट्रॉन के बाह्य सर्किट से एनोड से कैथोड की ओर जाते हैं, जबकि माने पर पारंपरिक विद्युत धारा में जो है हम क्या बोल रहे हैं, इलेक्ट्रॉन इसके विपरीत दिशा में कैथोड से एनोड की ओर गति करते हैं। In galvanic cell the electrons move from the anode to the cathode in external circuit, whereas in conventional current the electrons move from the cathode to the anode in जो है क्या अपोजिट डायरेक्शन। तो इस तरीके से ये चीजें आपको समझाई गई। अब यहाँ पे फिर क्या है, सॉल्ट ब्रिज के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे। सॉल्ट ब्रिज क्या है, सॉल्ट ब्रिज का बेसिकली यूज क्या है, उपयोग क्या है, उसको हम यहाँ पे देखेंगे। तो सॉल्ट ब्रिज जो है आपका वो है, तो सॉल्ट ब्रिज को बताओगे, सॉल्ट ब्रिज एक यू जो है यू आकार का, इस तरीके का, ठीक ना। तो सॉल्ट ब्रिज एक यू आकार की नली होती है, माने बनाई जाती है वो ग्लास की, बात समझ रहे हो, जिसमें जो हम क्या करते हैं पोटेशियम क्लोराइड या फिर अमोनियम NH3Cl जैसे जो है क्या निष्क्रिय विद्युत अपघट्य का विलयन भर देते हैं और इस विलयन में जो विलयन को अगर अगर की अल्प मात्रा के साथ नली में भरते हैं। ठंडा होने पर यह जेली की भांति जम जाती है और प्रयोग के समय बाहर नहीं बहता है। और जब इसका हम यूज करते हैं, जैसे एक तरीके से मान लीजिए ये एक यू टाइप का कंटेनर है शीशे का बना, जिसमें हम क्या कर रहे हैं, वही पोटेशियम क्लोराइड या अमोनियम क्लोराइड का जो है कुछ पार्ट भर देते हैं और जो है इसमें अगर अगर पेस्ट मिला के जो है इस अगर अगर पेस्ट, अगर अगर मैंने बोल दिया, अगर अगर पेस्ट मिला के जो है इसके अंदर भर देते हैं और फिर इसको कॉटन से कहीं पे क्या इसको क्लिप से रोक देते हैं। और फिर ये जो है जब इसको हम क्या करते हैं उस इलेक्ट्रोलाइट दोनों माने इलेक्ट्रोलाइट में डालते हैं तो ये जो है इसका जो पार्ट है वो बाहर नहीं निकलता है, समझ रहे हैं, वो एक तरीके से कैटालिस्ट की तरह बिहेव करता है। तो ये जो है माने जब इसको आप उसमें डालते हो तो ऐसा नहीं है कि इसके जो है मटेरियल उसमें चले जाएं। तो यही कहा जा रहा है ठंडे होने पर यह जेली की भांति जम जाती है और प्रयोग के समय बाहर नहीं बहता। सॉल्ट ब्रिज की निम्न कार्य होते हैं। तो अभी वो कार्य क्या है अभी बता रहे हैं। A salt bridge is used tube filled with a solution of, हमने क्या बोला, positive electrolyte such as KCl या फिर NH, uh, ammonium chloride. This solution is filled in the tube, माने उसको ट्यूब में with a small amount of जो है क्या अगर व्हेन जो है cooled in freeze like a jelly and does not जो है क्या फ्लो आउट ड्यूरिंग यूजेज, जब इसका यूज करते हैं। Salt bridge has the following functions, वो फंक्शन क्या है तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि हम कह रहे हैं कि ये दोनों वैद्युत अपघट्यों के मध्य वैद्युत संपर्क स्थापित करता है और इलेक्ट्रॉनों के गतिमय होने के कारण जो है क्या आंतरिक सर्किट पूरा करता है। माने कभी भी जो है सर्किट आप जानते हैं कि जहां पे सर्किट आप बनाते हो वो बीच बीच में रुक जाता है, तो वो रुके ना, उसको कंटिन्यूअस इलेक्ट्रॉनों का फ्लो होता रहे, इस वजह से हम इसका यूज करते हैं। तो आपसे ये बोला जा रहा है कि stabilize the and electrical connections between the two electrolytes and due to the movement of electron completely the internal circuit. यह दोनों सेलों के वैद्युत अपघट्यों को मिलाने से क्या करता है, रोकता है। अब यहाँ पे क्या बोल रहे हो कि this prevents the electrolysis of both cell from जो है क्या मिक्सिंग, या अर्ध सेलों में आवेशों के जमपराव को क्या करता है, रोकता है। फिर आप यहाँ पे क्या बता रहे हो कि this prevents the flow of charge in the semi cell, means that यह दोनों सेलों के विलयनों में वैद्युत उदासीनता माने इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी बनाए रखता है। सॉल्ट ब्रिज के स्थान पर हम संतृप्त पात्र उपयोग में लाया जा सकता है। The maintenance electrical neutrality in the solutions of the two cell, but हम बोल सकते हैं कि porous pots can be used in the प्लेस ऑफ जो है सॉल्ट ब्रिज। तो ये सॉल्ट ब्रिज के कुछ यूजेज रहे, इनका आप उपयोग करते हो। अब आपसे फिर बोला जा रहा है कि जो गैल्वेनिक सेल या वोल्टेइक सेल पढ़ रहे हो का सांकेतिक प्रस्तुतिकरण, सांकेतिक प्रस्तुतिकरण कहने का मतलब है कि उसको आप कैसे रिप्रेजेंट करोगे, symbolic representation of a galvanic cell. तो अब आपको ये बोला जा रहा है कि एनोड को हमने अभी जस्ट बताया था, एनोड को बाएँ और जो है क्या, एनोड को बाएँ और कैथोड को दाएँ और लिखते हैं। जैसे अभी आपने देखा था ना इसमें, तो यहाँ पे ये जो एनोड था उसको आप क्या, ये जो है बाएँ, ठीक ना, एनोड को बाएँ और कैथोड को दाएँ ओर लिखते हैं। तो write the anode on left side, हाँ लेफ्ट साइड, तो ये लेफ्ट साइड एनोड को, और फिर हम क्या बोलना है, एंड द कैथोड को जो है क्या राइट साइड जो है सॉल्ट रखते हैं, और salt bridge is porous the container of tin placed in middle, और इसमें यही ना ऐसे रिप्रेजेंट करते हो, तो यही बता रहा है कैसे रिप्रेजेंट करना, वही यहाँ पे चीजें आपको दिखाई जा रही है। जैसे ये जो फिगर था यहाँ पे बन गया था, देखो आप समझ रहे हो ना, ये दूसरा है सॉल्ट ब्रिज को ये बता रहा है, ठीक। तो इस तरीके से ये चीजें हैं। तो write the anode on the left, anode left side और जो है कैथोड ऑन राइट साइड, ये आपके लिए आपके साइड से आप देखोगे, ठीक ना, माने बावां हाथ से, ठीक ना, उधर जो है जहां बावां होगा वहां पे क्या होगा, बाएँ हाथ पे, उधर बोलोगे कैथोड, हाँ राइट ऑन जो है कैथोड, कैथोड की एनोड, एनोड, और जो आपका राइट हाथ हो जिस हाथ से लिखते हो उसको क्या बोलोगे, एनोड। तो अभी जस्ट इसको याद रखना है, write the anode on the left side, anode left side, और कैथोड जो है क्या right side of the porous container, और बीच में जो है सॉल्ट ब्रिज हम लगा देते हैं। फिर आपको क्या बोला जा रहा है यहाँ पे, फिर आपसे ये बोला जा रहा है, जो नेक्स्ट पॉइंट है वो हम कह रहे हैं कि इलेक्ट्रोड तथा हम बोल सकते हैं तत्संबंधित वैद्युत अपघटन को एक ऊर्ध्वाधर रेखा द्वारा जो है क्या करते हैं, पृथक किया जाता है। वैद्युत अपघटन आयनिक स्पीसीज को सूत्र द्वारा लिखकर इसके आगे उसकी सांद्रता लिखते हैं। एनोड के केस में इलेक्ट्रोड का को वैद्युत अपघटन से पहले और कैथोड के केस में वैद्युत अपघटन को इलेक्ट्रोड से पहले लिखते हैं। तो आप बोल रहे हो कि the electrode and its associated with electrolytes are separated, माने किस तरीके से उसको अलग करोगे, तो अभी एक हम वर्टिकल लाइन से जो है उसको क्या करेंगे, अलग करेंगे। इलेक्ट्रोलाइट आयनिक जो है species are written by the in formula and हम बोल सकते हैं कंसंट्रेशन is written next to. तो अब जो है इन केस ऑफ क्या, in case of anode the electrode is written before जो है electrolysis, and in case of जो है क्या cathode the electrolysis is written before जो है इलेक्ट्रोड। सॉल्ट ब्रिज जो है क्या, सॉल्ट ब्रिज को हम इस तरीके से अभी डिनोट करेंगे। अभी जो है एक उदाहरण से हम आपको समझाएँगे। जैसे देखिए सॉल्ट ब्रिज को, सॉल्ट ब्रिज दोहरी ऊर्ध्वाधर रेखाओं द्वारा व्यक्त करते हैं। जैसे देखिए फॉर एग्जाम्पल, ये फॉर एग्जाम्पल में जैसे जिंक है, तो अब जो है ये आप देख रहे थे कि ये जैसे सपोज that ये जिंक था, तो जिंक से जेड एन टू प्लस बना था ना, ये जो है यहाँ पे ऐसे उसका हम क्या लिख देते हैं, कंसंट्रेशन वन मोलरिटी में। तो ये जो है आप यही बता रहे हो कि द इलेक्ट्रोड एंड देखिए बोला जा रहा है the electrode and the associated electrolyte are separated a vertical line. देखिए इसको अलग कर रहे हैं, ये जो है सिंपल नॉर्मल था, ये जो है जब माने आयोनाइज तो electrolyte electrolytic ionic species are written in the formula लिखते हैं, एंड जो है कंसंट्रेशन इन रिटन इस तरीके से। Next to in the case of जो है क्वेश्चन में बोला जा रहा है एनोड, माने एनोड तो इधर ही था, तो anode the electrolyte is before क्या बिफोर इलेक्ट्रोलिसिस, माने इलेक्ट्रोलिसिस से पहले, एंड द केस ऑफ जो है क्या कैथोड, कैथोड के रिस्पेक्ट में तो जो है इलेक्ट्रोलिसिस रिटर्न बिफोर आप जो है क्या इलेक्ट्रोड, तो इस तरीके। तो ये जो है जिंक था, अभी जस्ट आपने एग्जांपल ये बनाया था, आप समझ रहे हैं ऐसे, इसमें जिंक डाला था, इसमें कॉपर। तो अब जो है ये अभी आपने बोला था कि लेफ्ट साइड एनोड था, हाँ, तो अभी जस्ट हम यहाँ बता रहे हैं कि अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये हमने बोला ना इन द केस ऑफ कि anode written is before electrolysis, तो ये आपने लिखा, तो ये जो है जिंक से जेड टू प्लस बना। अब यहाँ पे बीच में जो सॉल्ट ब्रिज होता है उसको हम ऐसे करके और फिर ये सी यू टू प्लस से क्या सी यू प्लस टू से ये सी यू बना देते हैं, ऐसे जो है इसका रिप्रेजेंटेशन करते हैं, जैसे यहाँ पे जो लिखा हुआ है ये आपको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा, ठीक ना, कि जो है हम कह रहे हैं कि जो डैनियल सेल है या वोल्टेइक सेल है या फिर गैल्वेनिक सेल है उसको आप जो है कैसे रिप्रेजेंट करते हो। मान लो कोई दे दिया इस तरीके से फिगर, तो आपको ऐसे रिप्रेजेंट करना है, वो चीजें यहाँ पे आपको बताई गई है और समझाई गई है। देखिए तो कह रहे हैं कि the vertical vessel is represented by the vertical line made up जो है पॉइंट। देखिए जैसे जेडएन से ये जेडएन से जेडएन टू प्लस, इस तरीके से इसका रिप्रेजेंटेशन होता होता है वोल्टेइक सेल या गैल्वेनिक सेल। और फिर ये क्या था सी यू टू प्लस से यहाँ पे उसका कंसंट्रेशन भी ऐसे लिख देते हैं, नहीं लिखेंगे तभी चलेगा। और ये क्या बन गया था का सी, तो इस तरीके से लिखेंगे। सेल का ईएमएफ देखिए बोले जा रहा है सेल का ईएमएफ दिया हो तो उसे दाहिनी ओर जो है क्या दाहिनी ओर हसिया पर लिखते हैं। इस प्रकार एक जो है डैनियल सेल का जिसका जो है मानक इलेक्ट्रोड विभव एक से लेकर दस वोल्ट को निम्न प्रकार प्रस्तुत कर सकते हैं। तो if the EMF of the cell is given तो then the written on the right side of a Daniell cell whose क्या standard electrode potential can be one to ten volts as a follow. अब जो है जो नेक्स्ट पॉइंट है आपका इलेक्ट्रोड विभव तथा सेल का जो है वैद्युत वाहक बल। तो अब जो है electrode potentials and EMF of cell, अब उसको आप कैसे समझोगे? तो हम ये कह रहे हैं कि प्रत्येक इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रॉन खोने, माने ये कह रहे हैं कि जो प्रत्येक इलेक्ट्रोड है, जो इलेक्ट्रोड अभी आप देख रहे थे ना, जैसे एक कंटेनर बनाए थे, तो इसमें ये जो इलेक्ट्रोड है, बात समझ रहे हो? तो अब ये कह रहे हैं कि प्रत्येक इलेक्ट्रोड, देखिए प्रत्येक इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रॉन को खोने, माने कुछ ये खो रहा है इलेक्ट्रॉन और ये पा रहा है, तो हम कह रहे हैं कि प्रत्येक इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रॉन खोने या पाने की प्रवृत्ति रखता है। किसी इलेक्ट्रोड की इलेक्ट्रॉन खोने या पाने की प्रवृत्ति जो है क्या प्रवृत्ति को इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। बात समझ रहे हैं? यदि इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रॉन खो रहा है तो उसके इलेक्ट्रोड विभव को हम क्या कहेंगे? ऑक्सीकरण विभव के नाम से जानेंगे। बात समझ रहे हैं? अभी जस्ट लास्ट यहाँ पे होगा, बताए थे ऑक्सीडेशन पोटेंशियल बोलेंगे, क्या कहते हैं। यदि इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, ग्रहण कर रहा है, गेन कर रहा है, तो क्या होगा भाई, रिडक्शन होता था, तो, तो उस इलेक्ट्रोड विभव को अपचयन विभव के नाम से जानते हैं। इस प्रकार अपचयन ऑक्सीकरण विभव को हम रेडॉक्स विभव, माने जब जो है ऑक्सीडेशन पोटेंशियल और रिडक्शन पोटेंशियल एक साथ अगर होगा तो उसी को भैया आप क्या बोलोगे। तो इस प्रकार अपचयन ऑक्सीकरण विभव को रिडॉक्स विभव कहते हैं। फिर अब यहाँ पे बोला जा रहा है किसी इलेक्ट्रोड का अपचयन विभव उसके ऑक्सीकरण विभव के समान किंतु विपरीत चिन्ह का होता है। अभी जो है आपसे ये बात बड़ी अच्छी बोली जा रही है, आप हायर क्लास में जब अगर केमिस्ट्री पढ़ोगे तब ये चीजें समझ में आएगी। कहा जा रहा है कि किसी इलेक्ट्रोड का जो अपचयन विभव है उसके ऑक्सीकरण विभव के समान होता है, माने ऑक्सीडेशन जो हो रहा है वो बिल्कुल रिडक्शन की तरह ही हो रहा है, किंतु जो है समान माने किंतु विपरीत चिन्हों में होता है। तो यही चीजें बोला जा रहा है कि each electrode tends to loss या फिर गेन इलेक्ट्रॉन, माने ये जो, जो भी इलेक्ट्रोड है वो इलेक्ट्रोड या तो लॉस करेगा या फिर गेन करेगा, उसी को जो है माने इलेक्ट्रोड के। तो हम बोल रहे हैं कि the tendency of an electron to loss या फिर गेन इलेक्ट्रॉन is called, उसको क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वही होता है कि the tendency of an electron, जो टेंडेंसी है इलेक्ट्रोड की, चाहे वो लॉस करे चाहे गेन करे, तो उसी प्रॉपर्टीज को हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बोलेंगे किसी क्षमता से। If the electrode is losing electron तो उसको हम क्या बोलेंगे, electrode potential is called oxidising potential. If the electrode gain an electron तो an its electrode potential is called जो है क्या बोलेंगे, reduction potential. Thus the reduction oxidation potential is called जो है रेडॉक्स पोटेंशियल। फिर आप बोलेंगे the decomposition potential of an electrode is equal to the oxy, क्या बोल रहे हैं, देखिए बोला जा रहा है कि the decomposition of potentials of an electrode is equal to जो है ऑक्सीडाइजिंग पोटेंशियल्स बट जो है अपोजिट साइन। तो ये जो है बोला जा रहा है माने reduction potential is equal to जो है क्या, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल्स, माने माइनस में अपोजिट साइन में। तो यही जो है ये फार्मूला है, माने reduction potential is equal to minus oxidation potential के टर्म में आप जो है बोलोगे। कहा जा रहा है आईयूपीएसी परंपरा के अनुसार, माने आईयूपीएसी एक टेक्निक्स है, तो उसमें जो है टेक्निक्स मैं कह रहा हूं, एक, एक जो है एक तरीके से बोल सकते हैं नॉमेनक्लेचर या फिर आ, किसी सिस्टम को कैसे आपको केमिस्ट्री में बनाए रखना है वो चीजें के लिए। तो आईयूपीएसी माने परंपरा के अनुसार अपचयन विभव को ही मानक इलेक्ट्रोड विभव के रूप में लेते हैं। माने जो माने आईयूपीएसी सिस्टम है उस सिस्टम के अनुसार ये कहा जा रहा है कि अपचयन विभव को ही हम शीर्ष पे रखते हैं, अपचयन विभव को ही मानक इलेक्ट्रोड विभव के रूप में लेते हैं। अब कहा जा रहा है गैनियल, गैनियल सेल के दो अर्ध सेल जैसे इलेक्ट्रोडों के मध्य विभव अंतर को जब खुले हुए सर्किट में मापते हैं तो उस सेल का जो है हम क्या कहते हैं, वैद्युत वाहक बल ईएमएफ कहते हैं। और जब ये बंद सर्किट में मापा जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, विभवांतर कहते हैं। किसी सेल का ईएमएफ और हम बोल सकते हैं पोटेंशियोमीटर की सहायता से मापते हैं। तो अगर हम कहें कि किसी सेल का जो है ईएमएफ हम कैसे कैलकुलेट करेंगे तो आप याद रखेंगे पोटेंशियोमीटर के थ्रू जो है इसको हम क्या करते हैं, नापते हैं। फिर अब यहाँ पे क्या बताओगे आप कि according to the IUPAC tradition the decomposition potential is taken as standard electrode potential. When the potential difference between two half cell like as electrodes of जो है क्या galvanic cell is measured in open circuit. हमेशा जो है आपको ये बोला जा रहा है कि when the potential difference between two half cell, दो हाफ सेल है और ये कहा जा रहा है कि galvanic cell is measured and open circuit, open circuit के अंदर इज कॉल्ड इलेक्ट्रिक क्या electrical conducting force EMF of जो है क्या the cell when the measured in closed circuit, तो उसको हम क्या बोलेंगे पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक ना। जब जो है माने क्लोज्ड सर्किट होगा तब जब आप माने उसका ईएमएफ मेजर करोगे तो उसको हम क्या बोलेंगे पोटेंशियल माने क्या डिफरेंस। देखिए बोला जा रहा है, हमने जस्ट बोला कि when it is measured closed circuit it is called जो है पोटेंशियल डिफरेंस। तो द ईएमएफ ऑफ सेल, जो EMF of cell is measured in the help of a potentiometer के थ्रू जो है मेजर करते हैं। अब कहा जा रहा है इलेक्ट्रोड विभव तथा ईएमएफ माने इलेक्ट्रोड विभव तथा ईएमएफ इलेक्ट्रोड के स्वभाव, सांद्रता माने कंसंट्रेशन एवं तापमान पर निर्भर करता है। किसी सेल का जो ईएमएफ इलेक्ट्रोड विभव के निम्न प्रकार से संबंधित है। माने हम ये बोले कि the electrode potentials and EMF depend on nature किसके through, concentration and temperature of the किसके थ्रू भाई electrode. The EMF electrode potentials of a cell is related to the following ways. E cell equal to E cathode minus E anode, ये याद रखोगे आप। E cell equal to galvanic cell में ई सेल जो होता है वो आपका बराबर होता है E cathode minus E anode के, मतलब E right minus E left, माने ई राइट, ई राइट क्या था रिडक्शन, माइनस क्या था, और ये लेफ्ट में क्या था, क्या था ऑक्सीडेशन। तो यही आपने लिखा हुआ है कि ई यहाँ पे क्या था राइट में, राइट में रिडक्शन और फिर यहाँ पे क्या था माइनस ई जो है क्या ऑक्सीडेशन। तो इस तरीके से जो है आपने देखा हुआ है। तो हमेशा अभी आपने देखा भी था कि अभी पिछले वाले देखो यहाँ पे आप ये कि रिडक्शन पोटेंशियल माने ऑक्सीडेशन, तो यहाँ पे यही ना मैंने बोला कि रिडक्शन माइनस ई ऑक्सीडेशन। तो इस तरीके से याद करोगे। इलेक्ट्रोड विभव के लिए जो है क्या है एक नर्न्स्ट इक्वेशन है, उसको आप कैसे एक्सप्लेन करोगे या कैसे जानोगे। तो देखिए इलेक्ट्रोड विभव के लिए नर्न्स्ट समीकरण, तो Nernst equation for the electrode potential, Nernst समीकरण सेल या फिर इलेक्ट्रोड विभव का वैद्युत अपघटन के आयनों के सांद्रण से संबंध स्थापित करता है। माने ये कहा कि जो नर्न्स्ट समीकरण सेल है, जो नर्न्स्ट इक्वेशंस है, इसको आप याद रखोगे, जो नर्न्स्ट इक्वेशंस है, नर्न्स्ट समीकरण सेल या फिर हम कह रहे हैं कि इलेक्ट्रोड विभव का वैद्युत अपघटन के आयनों की सांद्रण से संबंध स्थापित करते हैं। वो कैसे है? तो देखिए the Nernst equations explain the relations of the cell and electrode potential. माने हमने क्या बोला कि Nernst equations explain the relation of the cell are जो है electrode potential to the concentrations of electrolytic ion. माने अब यहाँ पे कुछ पॉइंट है, इलेक्ट्रोड विभव के लिए नर्स्ट समीकरण कुछ इस तरीके से है, जैसे मान लीजिए एक सामान्य रिएक्शन है, वो एम एन से जो है एक इलेक्ट्रॉन इसने लिया तो एम बन गया कि नर्स्ट समीकरण के लिए E is equal to होता है, ये फार्मूला आप याद रखोगे, E is equal to E naught minus दो दशमलव तीन जीरो तीन R T upon N F log M by M N plus. तो E is equal to E naught minus दो दशमलव तीन जीरो तीन R T by N F log M by M plus. तो ये जो है कहा जा रहा है कि वेयर ई जो आपका है वो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है, आर आपका गैस कांस्टेंट है, एफ आपका फैराडे कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू छियानवे हजार पांच सौ क्या है कैलोरी है, सॉरी कूलाम है, और एम एन जो है वो विद्युत अपघट्य में आयनों के मोलर सांद्रता दिया हुआ है। तो इस तरीके से ये चीजें जो है आपको नर्स्ट इक्वेशन, ये समीकरण आपके जुमा पे याद होना चाहिए, ठीक ना। अब फिर यहाँ पे आपको बोला जा रहा है कि जो M था वो ठोस शुद्ध या धातु की सांद्रता जिसे हम मापते हैं माने मेजर करते हैं, और ई नॉट मानक इलेक्ट्रोड विभव था जिसको हम अभी बोले भी थे, टी टेम्परेचर था जिसको केल्विन में लेना है, एन जो है इलेक्ट्रोड अभिक्रियाओं में निहित इलेक्ट्रॉन की संख्या, माने कितना इलेक्ट्रॉन लॉस हुआ है, तो यही बोल रहा है the number of electron content in क्या इलेक्ट्रोड रिएक्शंस में, ये चीजें होला जाए। अब कह रहे हैं हम कि if m is equal to N one दिया है वैल्यू, टी की वैल्यू दो सौ अंठानवे केल्विन है, आर की वैल्यू जो है आठ से तीन सौ चौदह जूल केल्विन में है, ये और जो है वन मोल या फिर और फैराडे का छियानवे हजार पांच सौ, तो then नर्स्ट इक्वेशन आपका क्या बनेगा, E is equal to E naught minus दो दशमलव तीन जीरो तीन इंटू आठ दशमलव तीन एक चार, ये देखिए लिखा गया ये आठ दशमलव तीन एक चार है, और फिर बोला जा रहा है इंटू टू नाइनटी एट, इसको केल्विन में कन्वर्ट कर दिया, एन इंटू छियानवे हजार पांच सौ और log capital M equal to आपने कंसंट्रेशन में वन लिया था और ये एम एन प्लस। तो अब जो है जो इक्वेशन बन के आया वो आपका ये हो गया E is equal to E naught minus zero दशमलव पांच नौ एक upon N log one by M N plus. तो ये जो आपका इक्वेशन है इसको आप याद रखोगे। फिर आपको ये बताया जा रहा है क्या कि सेल ईएमएफ के लिए नर्स्ट समीकरण। तो अब जो है अब हम कह रहे हैं कि ये जो आपका फार्मूला रहा वो आपका किसके लिए रहा, तो वो आपका माने नर्स्ट इक्वेशन इलेक्ट्रोड विभव के लिए रहा, इलेक्ट्रोड विभव, ठीक ना, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल के लिए। अब ईएमएफ के लिए, तो अब जो है यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है कि सेल ईएमएफ के लिए नर्स्ट समीकरण क्या होगा। सामान्य कोई अगर अभिक्रिया है, जैसे मान लीजिए ए ए बी बी और Small m capital M small n capital N के लिए एक समीकरण हमने लिखा हुआ है, तो ई सेल इक्वल टू हो जाएगा ई नॉट माइनस दो दशमलव तीन जीरो तीन R T upon N F log M पे पावर एन और जो है एन पे पावर एन, ए पे पावर ए, बी पे पावर बी के लिए है। अब जो है डैनियल सेल के लिए, जैसे डैनियल सेल में आपने देखा था कि जिंक लिया हुआ था और ये कॉपर था, यहाँ पे आपका जो है ऑक्सीडेशन हो रहा था, यहाँ पे आपका क्या हो रहा था, रिडक्शन हो रहा था। तो अब जो है 298 केल्विन पर जो है इसी माने एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझेंगे तो E cell equal to E cell equal to E naught, माने इस तरीके से लिखते हैं E cell equal to E naught minus zero दशमलव जीरो पाँच नौ एक अपॉन एन और ये जो है लॉग जेड एन प्लस और अपॉन जो है सी यू. तो ये फार्मूला जो है आपको याद रहना चाहिए, ये भी फार्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक ना। अब यहाँ पे हम फिर देखेंगे कि कहा जा रहा है एन का मान ज्ञात करने के लिए निम्न अभिक्रियाएं कुछ इस तरीके से दी हुई है। एनोड अभिक्रियाओं में जैसे देख रहे हैं ये जिंक पे माने एनोड का जो है यहाँ पे क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, तो ये आपका जेड एन टू प्लस बना, ठीक ना। और यहाँ पे इसने दो इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया, ये कैथोड है। अब जो है टोटल ओवरऑल रिएक्शन जो है सेल अभिक्रियाएं कुछ आपने इस तरीके से लिखा। अब जो है अगर मान लीजिए दो इलेक्ट्रॉनों का लॉस हो रहा है तो n इक्वल टू टू दिया हुआ है, तो ई नॉट इक्वल टू क्या है, E naught equal to E naught C U two plus से सी यू और माइनस क्या था E naught Z N two plus से जेड एन। तो ये जो है इसकी वैल्यू आपको गिवन आउट थी जीरो दशमलव तीन चार और इसकी वैल्यू जो है कितनी होती है माइनस में। तो ये जो है आपने अभी पढ़ा था रिडक्शन माइनस ऑक्सीडेशन, तो ये जो है ऑक्सीडेशन की वैल्यू माइनस में ही है, तो ये जो है इतना वोल्ट आ गया। विभिन्न मानों के लिए नर्न्स्ट समीकरण कुछ रखने पर, तो ये जो है जैसे ही रखोगे आप, ये किसकी आ गई, ई नॉट की वैल्यू आ गई, ठीक ना। तो अब जो है देखिए, तो ये आपने रखा इसको और इस पर फिर वही जो आपके पिछला जो इक्वेशन था ये वाला, इसमें फिर आप क्या कर रहे हैं, रख रहे हैं जीरो दशमलव जीरो पाँच नौ एक अपॉन टू, क्योंकि एन की वैल्यू यहाँ पे आपको पता है लॉग, ये जेड एन टू प्लस और ये सी यू टू प्लस। जैसे ही इसको सॉल्व किया one point zero, one point one zero volt और माइनस इसको जब आपने सॉल्व किया तो zero point zero two nine five log Z N two plus upon C U two plus के फॉर्म में आ गया। तो इस तरीके से सेल का ई एम एफ तथा मुक्त ऊर्जा परिवर्तन। अब जो है <clears throat> जो सेल का ई एम एफ तथा मुक्त ऊर्जा परिवर्तन माने डेल्टा जी आ, या फिर हम बोल सकते हैं E M F cell and free energy change. तो अब हम कह रहे हैं किसी सेल द्वारा अपनी मानक अवस्था में किए जाने वाले अधिकतम वैद्युत कार्य को निम्न प्रकार हम प्रदर्शित कर सकते हैं। माने वही जो है जो वर्क डन है मैक्सिमम, तो ये हो जाएगा minus N F E naught. तो ये जो है थोड़ा सा माने ब्रॉड सिलेबस में दिया हुआ है, इतना जो है डीप में जाके आपसे Electrochemistry में पूछा नहीं जाएगा। बेसिकली वही नर्न्स्ट इक्वेशन के फार्मूले वगैरह ही पूछे जाते हैं, उस पर दो एक न्यूमेरिकल्स दिए होते हैं, न्यूमेरिकल्स हम आपको कराएंगे, ठीक ना। अब जो है एन इक्वल टू क्या है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉनों की संख्या है और एफ जो है आप जान रहे हैं फैराडे कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू आपके पास दी हुई है, और ई नॉट तो आप जानते हैं मानक इलेक्ट्रोड विभव। उष्मागतिकी के अनुसार जब किसी निकाय या सिस्टम में अधिकतम क्या बोला जा रहा है कार्य करता है तो वह मुक्त ऊर्जा में आ, कमी के समान होता है। यदि सेल की मुक्त ऊर्जा सेल की मानक अवस्था में हो तो जो है हम बोल सकते हैं ऋण चिन्ह यह दर्शाता है कि जो जैसे ये है माने work done maximum equal to minus A G naught, तो ये ऋण चिन्ह दर्शाता है सेल द्वारा कार्य किया गया, और जो है negative sign indicate that the work done is done जो है क्या बाय द सेल. तो इस तरीके से ये इक्वेशन आपको समझाया गया। अब यहाँ पे फिर हम कह रहे हैं कि delta G naught equal to, delta G naught equal to होता है minus N F E naught. अब यहाँ पे फिर कह रहे हैं कि यदि हम कह रहे हैं कि if the value of A G naught is negative तो the calculations of the reaction is spontaneous occur. तो ये जो है del G naught equal to minus N F E naught cell, परंतु जो है ये जो है आपको बता रहा है ई सेल इक्वल टू यही दो दशमलव तीन जीरो तीन upon N F R T log K, और ये जो है माने डेल जी नॉट ये सब माने कैलकुलेट किया जा रहा है। तो देखिए del G naught equal to minus N F E naught की वैल्यू जो है ये आपकी दे रखी है, तो जहां ई था वो हमने ये दो दशमलव तीन जीरो चार एन एफ लिख दिया और ये क्या लिख दिया आर टी लॉग के। अब फिर इसको हम सॉल्व किए तो ये जो है क्या हो जाएगा माइनस दो दशमलव तीन जीरो तीन आर टी लॉग के, ठीक ना, और ये एन एफ से एन एफ कैंसिल हो गया, बात समझ रहे हैं, ये काट दिया आपने तो यही ना बचा माइनस में दो दशमलव तीन जीरो तीन आर टी लॉग के। तो ये आपने लिख दिया del G naught equal to minus N F E naught, ठीक ना। तो ये जो है वैल्यू आपकी कितनी आ गई दो दशमलव तीन जीरो तीन आर टी लॉग के। तो ये के जो है आपका क्या है इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, तो वो जो है आपका एक माने क्या रहा रिलेशंस रहा। अब हम कह रहे हैं कि electrochemical series and its application, वैद्युत रासायनिक श्रेणी तथा उसका अनुप्रयोग। विभिन्न धातुओं को उनकी रासायनिक सक्रियता के आधार पर जिस श्रेणी में व्यवस्थित किया गया है उसी को हम वैद्युत रासायनिक श्रेणी के नाम से जानते हैं। माने इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज एक है, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में हम जो है क्या किए हुए हैं कुछ कुछ जो है एलिमेंट्स को उसके क्या माने एक सीरीज में रखे हुए हैं, पैटर्न में रखे हुए हैं। तो यही कहा जा रहा है कि विभिन्न धातुओं को उनकी रासायनिक सक्रियता माने उसके रिएक्ट होने की सक्रियता के आधार पर जो है उसको क्या किया है एक श्रेणी में रखा गया है। इसी श्रेणी को हम क्या कहते हैं, इसी सीरीज को हम क्या कहते हैं। तो यही कहा जा रहा है कि आधार पर रखा गया जिस श्रेणी में व्यवस्थित किया गया है उसे जो है हम क्या कहते हैं विद्युत रासायनिक श्रेणी के नाम से जानते हैं। इस श्रेणी में धातुओं को वैद्युत धनात्मक एवं रासायनिक सक्रियता ऊपर से नीचे की ओर कम होती है, माने जब अप अप टू डाउन आएंगे तो उसकी जो सक्रियता होती है, जो रिएक्टिविटी होती है वो लो होती है। अतः श्रेणी में अपचयक माने रिड्यूसिंग एजेंट अपने घटते क्रम में ऊपर से नीचे की ओर और ऑक्सीकरण अपने बढ़ते क्रम में ऊपर से नीचे की ओर क्रमबद्ध तरीके से रखा गया है। तो द कैटेगरी इन विच जो है हम बोल सकते हैं कि different metal are arranged on the basis of क्या बोल सकते हैं केमिकल एक्टिविटी इज कॉल्ड, इसी को बोलेंगे electrochemical series. In this category the electronegative and हम बोल सकते हैं केमिकल एक्टिविटी मेटल्स जो है डिक्रीज फ्रॉम जो है top to bottom, therefore in this category reducing agent and are जो है क्लासिफाइड क्या from top to bottom in their decreasing order. और फिर यहाँ पे बोल रहे हैं and oxidising agent are classified from top to कहां तक, top to bottom in their जो है इंक्रीजिंग ऑर्डर। तो अब यहाँ पे वैद्युत रासायनिक श्रेणी का अनुप्रयोग, एप्लीकेशंस ऑफ इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। तो अब यहाँ पे क्या बता रहे हैं, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के कुछ एप्लीकेशन बताइए। This categories revolves the following, इसमें धातुओं की धनायन बनाने की आपेक्षिक प्रवृत्ति होती है। और फिर आप यहाँ पे क्या बोल रहे हो कि this shows the relative tendency of metals to form जो है क्या कैटायन। यह रेडॉक्स अभिक्रिया में घटित होने के संभावना का पता लगाने में सहायता करती है। एक आयन अपने क्या बोला जा रहा है, एक आयन अपने से ऊपर वाली सभी धातुओं को ऑक्सीकृत करेगी जबकि अपने से नीचे वाली धातुओं को अपचयित करेगी। ई नॉट ऋणात्मक मान होता है। अब इट हेल्प्स जो है हम बोल सकते हैं detecting the possibility of redox reactions occurring, माने इसकी मदद से आप डिटेक्ट कर सकते हो कि कहां पे जो है क्या रिडॉक्स रिएक्शंस अकर हो सकता है। And ion will oxidize all the metals क्या अबव इट वाइल जो है डिकम्पोजिशन those below it, और reactions is not possible if there is a negative value of क्या ई नॉट। अब ये कहा जा रहा है कि यह श्रेणी तत्वों के आपाक्षिक रासायनिक बंधुता प्रदर्शित करता है। इसमें क्रियाशील तत्व ऊपर है और अक्रिय जो है तत्व क्या है नीचे है। This category shows the relative chemical bonding of जो है एलिमेंट्स, तो द एक्टिव एलिमेंट जो है अबव अबव एंड जो है इनर्ट एलिमेंट्स बिलो। अब हम कह रहे हैं कि इसमें यह जानने में सहायता मिलती है कि कोई धातु अम्ल में से हाइड्रोजन निकालेगा या नहीं। हाइड्रोजन से ऊपर जितने भी हैं, हाइड्रोजन से ऊपर वाली धातुएं अम्ल के साथ हाइड्रोजन क्या हाइड्रोजन निकाल सकती हैं, जबकि नीचे वाली माने मैग्नीशियम तथा जिंक आदि धातुएं अम्ल से हाइड्रोजन निकालती है, जबकि कॉपर, सिल्वर और आपसे जो है गोल्ड नहीं निकाल पाते हैं। तो ये जो है चीजें आपसे बताई जा रही है। It helps to know whether a metals will remove hydrogen from an acid और नॉट. तो a metal above hydrogen can extract hydrogen with acid while जो है those below can not. तो metals like magnesium and zinc extract hydrogen ना निकालेंगे, और while copper, silver and AU do not जो है एक्सट्रैक्ट फ्रॉम जो है क्या मेटल। ये गैल्वेनिक सेल के कार्य करने को समझाने में सहायता प्रदान करता है। ई नॉट सेल सदैव धनात्मक होता है। ई नॉट की जो वैल्यू होती है हमेशा धनात्मक होती है। यदि ई नॉट ऋणात्मक है तो इलेक्ट्रोड को परस्पर बदल देना चाहिए। तो इस तरीके से ये बातें आपको बताई गई। और फिर अब यहाँ पे बोला जा रहा है कुछ इलेक्ट्रोड के जो है क्या मानक इलेक्ट्रोड विभव के मान यहाँ पे हमारे पास क्या हुए दिए हुए हैं। तो वो क्या है, तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कुछ इलेक्ट्रोडों के मानक इलेक्ट्रोड विभव की जो है 298 केल्विन पर जो है क्या तालिका हमारे पास दे रखी है। जैसे लिथियम है सबसे ऊपर में है, इसकी जो है जो इलेक्ट्रोड विभव का मान है वो माइनस में तीन दशमलव जीरो चार पांच है। फिर उसी तरीके से पोटेशियम है, उसका मान जो है दो माइनस में दो दशमलव दो नौ दो पांच है।
सोडियम दिया हुआ है, इसका वैल्यू जो है आपका माइनस में दो दशमलव एक सात है। तो इस तरीके से ये कुछ इलेक्ट्रोड के मानक इलेक्ट्रोड यहाँ पे आपको दे रखे हैं। तो ये जो है जो Electrochemistry में ये पार्ट था, इसको जो है आप थोड़ा सा देखोगे, ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, ठीक ना। अब जो आगे के क्लासेस होंगे वो आपको हम नेक्स्ट बताएंगे। आज के क्लास के लिए इतना ही। Thank you class.